का सियासी संग्राम लगातार जारी है कॉंग्रिस आज अपना घोशना पत्र जारी करेगी किसान यूआ और महिलाओं पर बताया जारा है कि घोशना पत्र में विशिश फोकस रहेगा किसान यूआ महिलाओं पर विशिश फोकस जो है वो कॉंग्रिस रखेगी बीजेपी अपना घोशना पत्र जारी कर चुकी है ऐसे में कॉंग्रिस के उपर भी फोकस है इस चीज का कॉंग्रिस फोकस कर रही है कि जो वादे और दावे बीजेपी ने अपने घोशना पत्र में किये हैं उनका किस तरीके से काट निकाल कर लाया जाये तो राजस्थान का सियासी संग्राम पूरी तरीके से तयार है और अब इस कड़ी में कॉंग्रिस अपना घोशना पत्र जारी करेगी जिस दारान कॉंग्रिस अपना घोशना पत्र जारी करेगी जानकार ये है कि कॉंग्रिस की तमाम दिगज में ता इस दारान मौजूद रहेंगे बताया जा रहा है कि स्टिन पाइलिट मौजूद रहे सकते हैं और मलिकार जुम खड़गी भी इस दारान उनके पास साथ मौजूद रहेंगे कॉंग्रिस के तमाम दिगज नेता जोंगे वो मन्च पर मौजूद रहेंगे और कॉंग्रिस का घोशना पत्र जो है वो जारी करेंगे बताते चलेके इससे पहले कॉंग्रिस साथ गैरिंटिया दे चुकी है जिक्को सरकार बनते ही सियम अशोक गहलव की दारा बोला गया है कि उसे राजेस्थान में लागू कर दिया जाएगा यानि कि साथ कैरेंटिया जो कौंगर्स की तरफ से दी गई हैं। उनको सबसे पहले चुनाओ जीतने के बाद कौंगर्स ने कहा है कि उनको लागू किया जाएगा और इसी के साथ साथ आज जो खोचना पत्र होगा उसमें देखने वाली बात होगी कि कॉंग्रेस क्या कुछ वादे कर रहे हैं